आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है Singrauli Zile Ki Chitthi, आलेख अमित द्विवेदी, वाचन स्वर नवनीत चौबे। आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में प्रदेश भर में अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। स्वतंत्रता संग्राम आंदोलन में योगदान देने के लिए सिंगरौली जिला भी अपने तीन स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों का योगदान भुला नहीं सकता है। सिंगरौली ज़िले के चितरंगी ब्लॉक से बैजनाथ दुबे, लाल कुमार सिंह एवं उपेंद्र प्रताप सिंह ने देश की आज़ादी में महत्वपूर्ण योगदान दिया। सिंगरौली ज़िले के इन तीन स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों को कई बार ब्रिटिश शासन की यातनाएँ सहने के साथ साथ कई बार जेल भी जाना पड़ा। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी बैजनाथ दुबे मूल रूप से बलिया ज़िले के निवासी थे, जिन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन 1942 एवं नमक आंदोलन में अंग्रेज़ों के खिलाफ लगातार संघर्ष किया। उन्हें पहली लोकसभा में ही राज्यसभा सांसद के रूप में देश की सेवा करने का अवसर भी मिला। एक अन्य स्वतंत्रता संग्राम सेनानी लाल कुमार सिंह सिंगरौली ज़िले के चितरंगी विकासखंड के ग्राम दूधमनिया के निवासी थे। उन्होंने चितरंगी में खटाई रियासत के पास प्राइमरी शिक्षा के बाद उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ के काला काकर से मिडिल की परीक्षा पास की और आज़ादी की लड़ाई में शामिल हो गए। दूसरी ओर सिंगरौली ज़िले के चितरंगी विकासखंड के ही गाँव बलराम के निवासी स्वतंत्रता संग्राम सेनानी उपेंद्र प्रताप सिंह ने लगातार स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी। उन्होंने 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन और विदेशी वस्त्रों की होली आंदोलन के साथ नमक आंदोलन में हिस्सा लिया। 1942 एवं 1944 में ब्रिटिश अंग्रेज़ शासन की दमनकारी नीतियों के कारण इन्हें छह महीने की जेल भी हुई। आज भी सीधी एवं सिंगरौली ज़िले के सभी आठ ब्लॉक खंडों एवं उत्तर प्रदेश के बलिया व प्रतापगढ़ में लगी शिला पट्टिकाओं में स्वतंत्रता सेनानियों के नाम दर्ज हैं। ज़िले के तीनों स्वाधीनता सेनानियों ने अंग्रेज़ों से मिली यातनाओं के बाद भी आज़ादी के रास्तों को कभी नहीं छोड़ा। सिंगरौली ज़िले को प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के दूसरे चरण को बेहतर तरीके से लागू करने के लिए प्रदेश में पहला स्थान मिला है। नगर निगम वित्त उपायुक्त सत्यम मिश्रा ने बताया कि आगे भी लाभार्थी को योजना का सही लाभ देते हुए ज़िले को पहले स्थान को बरकरार रखा जाएगा। उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना में सिंगरौली नगरपालिका निगम के लिए तीन हज़ार एक सौ पिचासी मामले में ऋण वितरण का लक्ष्य दिया गया था। इस लक्ष्य को हासिल करने के लिए ज़िले के सभी वार्डों में दल बनाए गए और लाभार्थियों का पंजीयन किया गया। उन्होंने बताया कि अभी तक विभिन्न बैंकों के माध्यम से 455 हितग्राहियों को योजना का लाभ दिया जा चुका है। लक्ष्य हासिल करने की वजह से प्रदेश के 16 नगर निगमों की ग्रेडिंग में सिंगरौली को पहला स्थान मिला है।
प्रदेश के ऊर्जांचल नाम से मशहूर सिंगरौली ज़िले में रेलवे रूट के दोहरीकरण का कार्य किया जा रहा है। कई राजनीतिक और सामाजिक संगठन रेलवे लाइन के दोहरीकरण के कार्य में तेज़ी लाने की मांग करते आए हैं। इन संगठनों ने दोहरीकरण कार्य के लिए जल्दी ही बजट जारी करने की मांग भी रखी है। पिछले दिनों रेल परामर्शदात्री समिति के सदस्य ने नईदिल्ली में रेलवे बोर्ड के चेयरमैन से मुलाकात कर रेलवे के दोहरीकरण संबंधी मांगों का एक पत्र उन्हें सौंपा। पत्र में कहा गया है कि चौपन चुनार सेक्शन में रेल लाइन के दोहरीकरण के लिए चल रहे लोकेशन सर्वे कार्य को जल्दी पूरा किया जाए। इसके लिए बजट में प्रस्तावित 1080 करोड़ रुपए की धनराशि मंत्रिमंडल की आर्थिक समिति से मंजूर कराई जाए। पिछले दिनों सिंगरौली ज़िले के शहरी क्षेत्र में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत बनने वाले आवासों की स्थिति की समीक्षा की गई। इस संबंध में जिला कलेक्टर ने नगर निगम प्रशासक को निर्देश दिए कि वे लक्ष्य के अनुसार आवास निर्माण के कार्य को पूरा करें। उन्होंने निर्देश दिए कि प्रधानमंत्री योजना के ऐसे हितग्राही जिन्होंने अभी तक आवास निर्माण नहीं कराया है, उनसे राशि वापस ली जाए। जिला कलेक्टर ने कहा कि 15 अगस्त तक आवास निर्माण कार्य को पूरा कर लिया जाए। बैठक में पीएम स्वनिधि योजना, जल प्रदाय योजना, मिनी स्मार्ट सिटी सहित ज़िले के मुडवानी बाँध के विकास कार्यों की समीक्षा भी की गई। प्रदेश के अन्य जिलों की तरह सिंगरौली ज़िले में भी मानसून पूरी तरह सक्रिय है और पिछले पखवाड़े ज़िले में जोरदार बारिश हुई। पिछले दिनों हुई बारिश से नदी नाले उफान पर आ गए और पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष ज़िले में औसत बारिश का अंतर 200 मिलीमीटर से अधिक हो गया। राजस्व विभाग के अनुसार 1 जून से अगस्त के पहले हफ़्ते तक सिंगरौली ज़िले में सात मिलीमीटर से अधिक बारिश हुई, जबकि पिछले वर्ष इसी समयावधि में पाँच मिलीमीटर बारिश हुई थी। इस बार सिंगरौली ज़िले की सरई तहसील में सर्वाधिक नौ मिलीमीटर बारिश हो चुकी है, जबकि सबसे कम बारिश देवसर तहसील में हुई। ज़िले की चिट्ठी समाप्त हुई।